नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे prolapse, शरीर दिखना, फूल दिखना, पाछा दिखना, भाड़ फेंकना अथवा prolapse. इसका जो इलाज है, malti vitamins सिरफ पिलाना है, ईलाज से पहले पिलाना है, मिनरल मिक्सचर चिलेटेड देना है, डिवर्मीग करना है, fenbendazol तीन एम जी से डिवर्मीग करवा देना चाहिए। गर्म आहार बंद कर दें, जैसे बाजरा है दे रहे हैं तो बंद कर दें, इसके जगह जौ 60% देना चाहिए। मेथी, मक्का, चने का चूरी मिक्स करके दे सकते हैं, तीसी का खल दे सकते हैं। पशुओं में जो फूल दिखाई देता है, इसका जो मुख्य कारण कैल्शियम, विटामिन और मिनरल की कमी। पशुओं को अगर बराबर संतुलित आहार नहीं मिलता है तो उनके वजह से पशुओं में विटामिन मिनरल की कमी हो जाती है, जिस वजह से जो चार लिगामेन्टस होते हैं जो गर्भाशय से जुड़े रहते हैं वो ढीले पड़ जाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं और शरीर बाहर दिखाई देने लगता है अथवा भाड़ फेंक देता है या prolapse निकल जाता है। इलाज है 100ग्राम मिनरल मिक्सचर देना है हर पशु को जो बयाने के लायक है या दूध दे रहा है या ज़्यादा दिनों से गाभिन है, सभी को मिनरल मिक्सचर अवश्य देना है। मिनरल मिक्सचर मिलती रहे रहेगी, पशु के जो दिल वाले लिगामेन्टस हैं वो जुड़े रहेंगे। पशु को शारीरिक गर्मी के कारण भी ऐसा होता है, अंदरूनी गर्मी के कारण भी ऐसा होता है, जैसा कि बाजरा।
बाजरा पशु को लिमिट मात्रा में खिलाएँ, खास करके गर्मियों में कम खिलाएँ।
के समय सीमित मात्रा में ही खिलाएँ। मीठा और मेथी थोड़ा कम खिलाएँ। पशु को बांधने का स्थान मुंह की तरफ से चार से छः इंच नीचे रखें, पीछे के ऊपर रखें, पीछे के स्थान आधा फीट से ज़्यादा ऊपर ना रखें। पशु को कब्ज ना हो ऐसा खाना खिलाएं। पशु के बयाते समय यदि किसी भी प्रकार की समस्या होती है, जैसे हाथ देकर बच्चा निकालना है तो एंटीबायोटिक लगवाना ज़रूरी है, नहीं तो 50-50 ग्राम हल्दी सुबह शाम तीन दिन के लिए दे दें, जिससे कि बच्चादानी का इन्फेक्शन दूर हो जाएगा, शरीर आने का खतरा नहीं रहेगा। समय पर जेर नहीं गिराने से भी शरीर बाहर आने का खतरा बना रहता है। लाल दवा का हल्का घोल बनाना है। एक बाल्टी पानी में चुटकी भर लाल दवा डालकर धुलाई करें। यदि लाल दवा नहीं मिलता है तो नीम के पत्ते के उबाल कर पानी या उससे धुलाई करें। बरगद के पेड़ के जो टहनियाँ होती है, उस पेड़ डाली से जो जड़ें निकलती हैं, उसकी जड़ बरगद की डाढ़ी या जड़ 60 ग्राम ले लें और हल्दी 40 ग्राम ले लें और दूध 500 सौ एम एल ले लें। बरगद की दाढ़ी जड़ 60 ग्राम और हल्दी 40 ग्राम को कूट कर मिक्सचर बना लें। उसमें 500 ग्राम दूध उबा, उबालेंगे, डालकर अच्छी तरह से गर्म करेंगे और ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद एक या दो बार में आप पिला दें। तीन दिन तक इस दवाई का उपयोग करें या पिलाएँ, prolapse ख़त्म हो जाएगा या भाड़ फेंकना बंद हो जाएगा। बबूल के फल, दूसरा जो है बबूल का फल 100 ग्राम या बबूल का गोंद 50 ग्राम लेना है, दोनों में से एक लेना है। 10 पीसी काली मिर्च के लड्डू बनाकर खिलाना है, गुड़ मिक्स करके लड्डू बनाकर खिलाना है। ये तीन से सात दिन तक करना है, prolapse या भाड़ फेंकना बंद हो जाएगा। तीसरा जो है वनस्पति घी 200 ग्राम, 200 ग्राम मैदा, 200 ग्राम चीनी, मेहंदी 100 ग्राम, तीनों को गेहूँ को दलिया में मिलाकर तीन से सात दिन दें, prolapse ख़त्म हो जाएगा जड़ से और दोबारा भाड़ नहीं फेंकेगा। बिक्की पंसारी का एक गर्भ रक्षक आता है दवा, उसे खिलाने से भी prolapse ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको जो थन से ये जो prolapse का जो प्रॉब्लम है, ये आपको जड़ से समाप्त हो जाएगा। Thank you, धन्यवाद।
अगर ये जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को वॉच करें। और जानवरों को गिलोय, आंवला का पत्ता, गिलोय और साथ में आप हल्दी दे सकते हैं ठंडी के मौसम में, और इन्फेक्शन से बचेगा, रोगों से बचाव करेगा और जितना हो सकेगा जानवर जो है एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर हो जाएगा, जिससे उनकी बीमारियाँ कम लगेगी। और ख़ास करके जो ध्यान देने वाली बात है कि जानवरों को जो prolapse होने का जो मेन खतरा है वो मिनरल की कमी से होता है। तो आप घरेलू मिनरल या मार्केट में जो मिनरल मिलता है, कैल्शियम घरेलू भी बना सकते हैं। कोई भी तरीका अपनाकर, या और भी वीडियो में दिया हुआ है, हमने दिखाया था, तो आप उसका इस्तेमाल करके इस रोग को दूर कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.